लॉन्जरे को लेकर भारत की महिलाओं में आज भी एक स्टीरियोटाइप बना हुआ है। लोग आज भी ब्रा के बारे में खुलकर बात नहीं करते हैं। आजकल ब्रा के बहुत सारे डिजाइन चल चुके हैं, लेकिन कॉर्सेट आज के समय में बहुत ही ज्यादा पॉपुलर है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस ब्रा का फर्स्ट वर्ल्ड वॉर से भी नाता रह चुका है, यहाँ तक कि इसका विरोध भी हो चुका है। ब्रा के बारे में ऐसे बहुत सारे facts हैं जो शायद आप नहीं जानते होंगे। तो आज की ये वीडियो भरी हुई है इन्हीं सब इंटरेस्टिंग चीजों के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। ब्रा के बारे में बात करते हुए दिमाग में सबसे पहला सवाल यह आता है कि ब्रा आखिर पहनी क्यों जाती है। तो इसका जवाब यह है कि इसका कोई सटीक जवाब नहीं है। ब्रा पहनने के किसी वैज्ञानिक फायदे की बात आज तक स्पष्ट नहीं हुई। जो महिलाएं इस अंगवस्त्र का इस्तेमाल करती हैं उनके लिए भी एक तरह से ऐसा बंधन होता है जिससे वह समय मिलते ही मुक्त होना चाहते हैं। इससे पहनने की जो वजह आम है वो है स्तनों का सुडौल दिखना और उन्हें सपोर्ट देना। इसके अलावा कुछ रिपोर्ट्स में बताया गया कि ब्रा रीढ़ की हड्डी संबंधी समस्याओं को रोकने में सहायक होती है। बात करें ब्रा के इतिहास की तो इसे पाँच सौ साल पुराना बताया जाता है। हालांकि इतने साल के सफर में इस अंगवस्त्र ने अपने कई रूप और नाम बदले। आजकल महिलाएं इसका सबसे मॉडर्न रूप इस्तेमाल करती हैं। बताया जाता है कि मिस्र की महिलाओं के बीच ब्रा का चलन सदियों से रहा है। प्राचीन मिस्र की महिलाएं चमड़े की ब्रा पहनते थे, इसलिए इन्हें पहनना बहुत मुश्किल होता था, लेकिन स्तन ढकने के लिए महिलाएं इसका इस्तेमाल करते थे। इसके साथ ही चमड़े की बनी ब्रा बॉडी को शेप देने का काम करते थे। ग्रीक और यूनानी सभ्यता के दौरान साधारण ब्रेस्ट बैंड पहने जाने की बात कही जाती है। रोम के अंदर औरतें ब्रा के मामले में और ज्यादा आधुनिक हो गई थीं, क्योंकि वो सभी लेदर और अलग अलग कपड़े से बनी ब्रा का इस्तेमाल करते थे, जिनका मेन मकसद था ब्रेस्ट को अपलिफ्ट करना और अपनी बॉडी को सुंदर दिखाना। इतना ही नहीं बल्कि कुछ औरतें तो इसे इसलिए पहनते थे ताकि उन्हें लगता था कि इससे उनका ब्रेस्ट साइज कम हो जाएगा। भारत में ब्रा के चलन का इतिहास खास पुराना नहीं है। हालांकि यहाँ महिलाएं बहुत पहले से साड़ी पहनती आई हैं। पहले महिलाएं साड़ी को ही ढकने के लिए इस्तेमाल करते थे। उसके बाद छठी शताब्दी के दौरान जब हर्षवर्धन काल आया तब चोली का प्रयोग शुरू हुआ। बताया जाता है कि बारहवीं शताब्दी के दौरान यूरोप में धातु के बने कॉर्सेट का इस्तेमाल होने लगा। कॉर्सेट का चलन उन्नीसवीं शताब्दी तक जारी रहा। इस कॉर्सेट ने भी कई रूप बदले, क्योंकि उस समय कॉर्सेट पहनना किसी सजा से कम नहीं था। पहले चारों तरफ से धातु का बना हुआ एक वस्त्र होता था जो कमर से लेकर स्तन तक को सही साइज और शेप में रखने में मदद करता था। इसके बाद अठारह सौ उन्नीस के दौरान कई देशों की महिलाओं ने कपड़े से बने कॉर्सेट पहनने शुरू किए। ये दिखने में जैकेट की तरह थे। इस अंडरगारमेंट में पीछे डोरियां दी जाती थी जिसे पहनते समय अच्छे से कसा जाता था। हालांकि ये कॉर्सेट कामयाब नहीं हो पाया क्योंकि ये इतना टाइट होता था कि डॉक्टरों ने वार्निंग दी थी कि इसके कसे होने के कारण जी घबराना, पेट में गड़बड़ी, सांस फूलने जैसी परेशानियां हो सकती हैं। लेकिन ये बात तो आप भी जानते हैं कि fashion की बात में औरतें आज से नहीं सदियों से हर किसी से आगे हैं, इसलिए चाहे कितनी भी दुख और तकलीफ हो वो इसे पहनने से मना नहीं करते थे। और यही दर्द भरे कॉर्सेट महिलाओं की जिंदगी का एक ऐसा हिस्सा बन गए थे कि विक्टोरिया एरा में कॉर्सेट ट्रेंड के साथ कदम से कदम मिलाने के लिए कम उम्र के लड़कियों को इसे पहनने के लिए ट्रेनिंग पे भेजा जाता था, ताकि कभी भी अपने डिस्कम्फर्ट की वजह से वो इसे पहनने से इनकार न करें, क्योंकि विक्टोरियन एरा में कॉर्सेट बहुत महंगे थे। वहीं ये हाई क्लास सोसाइटी की लेडीज के लिए स्टाइल स्टेटमेंट भी था। जो भी इसे पहनता था उसे एजुकेटेड और अमीर समझा जाता था। इतना ही नहीं, कॉर्सेट का चलन कितना ज्यादा हो गया था कि इसे पहले से और भी ज्यादा टाइट बनाया जाने लगा था।
इससे महिलाओं की बॉडी तो अट्रैक्टिव लगने लगे थे, साथ ही क्लीवेज भी बहुत अट्रैक्टिव दिखने लगे थे, पर धीरे धीरे ये महिलाओं को दुख देने लगे और उनकी सेहत पर भी इसका असर पड़ने लगा। इसके बाद महिला समूहों ने इसका विरोध किया, जिस कारण उन्नीस सौ तक इसका इस्तेमाल होना लगभग बंद हो गया। बी बी सी कल्चर में छपे एक लेख के अनुसार पहली मॉडर्न ब्रा फ्रांस में बनाई गई। ब्रा नाम फ्रेंच शब्द ब्रेजियर से लिया गया है। इस फ्रेंच शब्द का अर्थ होता है शरीर का ऊपरी हिस्सा। लाइफ पत्रिका के अनुसार तीस मई अठारह सौ उनहत्तर को फ्रांस के हार्मनी कैडल ने कॉर्सेट को दो टुकड़ों में काटकर अंडरगारमेंट्स बनाए। इसे कॉर्सलेट जॉर्ज नाम दिया गया। बाद में इसका ऊपरी हिस्सा ब्रा की तरह पहना और बेचा जाने लगा। उन्नीस सौ पंद्रह से बीस के बीच बाजार में सेमी का ब्रा, कप ब्रा का प्रवेश हुआ, जो कि न केवल स्तनों को सपोर्ट करते बल्कि देखने में भी उन्हें सुडौल बनाते थे। इसके बाद सन उन्नीस सौ चालीस के दशक में बाजार में नए तरीके की ब्रा आई। उस समय की हॉलीवुड की जानी मानी अभिनेत्रियों ने उसे पहना और बॉलीवुड में भी सन उन्नीस सौ पचपन से सत्तर तक इसका इस्तेमाल किया गया। इसे बुलेट ब्रा नाम दिया गया। ये ब्रा दोनों स्तनों को दूर रखते थे। इसके बाद उन्नीस सौ पचहत्तर में sports bra की शुरुआत हुई। हालांकि ये sports bra पच्चीस साल तक अंडरगारमेंट की तरह ही इस्तेमाल की गई, लेकिन दस जुलाई उन्नीस सौ निन्यानवे को एक अप्रत्याशित घटना घटी। फीफा महिला विश्व कप में अमेरिका और चाइना के बीच एक मैच टाई हो गया। फिर खेल पेनाल्टी शूटआउट तक पहुंचा। अमेरिका की महिला खिलाड़ी ने निर्णायक गोल करते ही अत्यधिक उत्साह में अपनी टी शर्ट उतार फेंकी और जश्न मनाने लगे। ये घटना महिला खेल के इतिहास की सबसे बड़ी घटना साबित हुई और इसके बाद से ही sports bra अंडरगारमेंट की श्रेणी से बाहर निकलकर साधारण वस्त्र की श्रेणी में आ गई। इसके बाद महिलाएं खेल के दौरान इसका इस्तेमाल करने लगीं। ब्रा को मशहूर करने में fashion मैगजीन वोग ने बहुत बड़ी भूमिका निभाई। इस मैगजीन ने उन्नीस सौ सात में ब्रेजियर शब्द को फेमस किया। हालांकि इसके लिए उन्हें विरोध भी झेलना पड़ा। ब्रा का विरोध करने के साथ ही महिला संगठनों ने इसके नुकसान के बारे में भी महिलाओं को आगाह किया। उन्नीस सौ साठ के दशक में भी महिला संगठनों ने ब्रा के खिलाफ आंदोलन शुरू किया। उनका दावा था कि ब्रा कृत्रिम पलकें, बालों को घुंघराले करने वाले कर्लर, पुरुषवादी समाज की प्रभुता और स्त्री के दमन का प्रतीक है। उनका कहना यह भी था कि इसे पहनने से महिलाएं सिर्फ सेक्स ऑब्जेक्ट बन जाती हैं। इसके साथ ही ये भी कहा गया कि इसे पहनने से ब्रेस्ट कैंसर होता है। आज मार्केट में तरह तरह की ब्रा उपलब्ध है। एक तरीके से ब्रा को महिलाओं के कपड़ों का जरूरी हिस्सा बना दिया गया है। हालांकि इसके बावजूद भी महिला संगठन ब्रा का विरोध करते आए हैं। वहीं भारत की बात करें तो महिलाएं आज भी अपने अंडरगारमेंट कपड़ों के नीचे रखकर सुखाते हैं। इतना ही नहीं, समाज में ब्रा की समस्या के बारे में लोग खुलकर बात करना भी पसंद नहीं करते। समाज में ब्रा स्ट्रैप का दिखना भी एक बड़ा मुद्दा होता है। कुछ समय पहले जब मलाइका अरोड़ा ब्रालेस होकर बाहर निकले तो ये सुर्खी बन गई, जबकि ब्रा को लेकर हम सभी को नॉर्मल होना होगा, इसे भी बनियान की तरह मानना होगा, तभी जाकर महिलाएं ब्रा के मुद्दे पर खुल के बोल सकेंगे। आज भी लोग लड़की के ब्रा का स्ट्रैप देखकर असहज हो जाते हैं। पुरुष ही नहीं, महिलाएं भी असहज हो जाती हैं और आंखों के इशारों से लड़की को उसे ढकने को कहते हैं। अगर आपको ये बीते जमाने की बातें लगती हैं तो शायद ये बताना दिलचस्प होगा कि फिल्म क्वीन में सेंसर बोर्ड ने कंगना रनावत की ब्रा को ब्लर कर दिया था।
खैर, ब्रा को आज महिलाओं के कपड़ों का अनिवार्य हिस्सा बना दिया गया है। हाँ, ये जरूर है कि ब्रा के विरोध में अब दबी दबी ही सही आवाजें सुनाई देने लगी हैं, लेकिन ब्रा के विरोध होने या न होने से बड़ा सवाल ये है कि इसे लेकर समाज इतना असहज क्यों है। ब्रा के रंग से परेशानी, ब्रा के दिखने से परेशानी, ब्रा के खुले में सूखने से परेशानी और ब्रा शब्द तक से परेशानी। औरत के शरीर और उसके कपड़ों को इस तरह से कंट्रोल किए जाने की कोशिश आखिर क्यों? शर्ट, पैंट और बनियान की तरह ब्रा भी एक कपड़ा है। बेहतर होगा कि हम इसे भी एक कपड़े की तरह ही देखें।